बच्चों आज हमारा अध्यन का विशे है चित्रवर्णन आईए जानने का प्यास करते हैं कि चित्रवर्णन किसे कहते हैं चित्रवर्णन एक ऐसी कला है जिससे मन के भाव प्रकट होते हैं विद्यारती अपनी कलपना शीलता से चित्रों का अध्यन कर सकते हैं आईए चित्रवर्णन को उसकी सटीक परिभाषा के माध्यम से जानने का प्यास करते हैं किसी चित्र को देखकर उसमें छिपे हुए भावों वा विचारों को अपने शब्दों में लिखना ही चित्रवर्णन कहलाता है चित्र वर्णन करते समय कुछ बातों का विशेश रूप से ध्यान रखना चाहिए वे बातें कौन-कौन सी हैं आईए जान लेते हैं स्वरप्रथम चित्र को ध्यान से देखना चाहिए कि चित्र किस जगां का है चित्र में देखना चाहिए कि कौन-कौन दिखाई दे रहा है एवं दिखाई देने वाले लोगों के चेहरे के भावों का चित्र के साथ संबन समझने का प्रयास करना चाहिए चित्र देखकर यह समझने का प्यास करना चाहिए कि चित्र में क्या क्रियाएं की जा रही है या क्या क्रियाएं हो रही है चित्रवर्णन क्रम्बध होना चाहिए अर्थात वाक्य इस प्रकार लिखे जाने चाहिए कि एक दूसरे से संबंदित हो चित्रवर्णन करते समय अत्यांत सचेत रहना चाहिए चित्रवर्णन में व्यर्थ की बातों को शामिल नहीं करना चाहिए व्यर्थ की बातों को वर्णन में शामिल करने से इसके प्रभाव में कमी आती है चित्रवर्णन की भाषा सरल और स्पष्ठ होनी चाहिए चित्र में दिखाई देने वाली प्रतेक वस्तु को चित्रवर्णन में अवश्य ही शामिल करना चाहिए चित्रवर्णन के लिए निर्धारित शब्द सीमा को ध्यान में रखकर ही अपनी बात को प्रभावशाली ढंग से लिखना चाहिए प्रतम वाक के पाठक के मन में जिग्यासा उत्पन करने वाला तथा अंतिम वाक के पिशेश प्रभाव उत्पन करने वाला चित्र से संबंदि संदेश देने वाला और लेखक के मन के भावों को व्यक्त करने वाला होना चाहिए तो बच्चों कहने का तात पर यह है कि जब आपको चित्र वर्णन के लिए कोई चित्र दिया जाए तो पहले आप चित्र को ध्यान से देखें कि चित्र किस जगा का है उसमें कौन-कौन दिखाई दे रहा है उनके चेहरे के भाव और की जाने वाली क्रियाओं को भी ध्यान से देखें ततपश्चात मन में आई हुए विचारों को क्रम से सरल, स्पस्ट और प्रभावशाली भाशा का प्रयोग करके लिखें आईए एक उधारन के माद्यम से समझने का प्रयास करते हैं कि चित्रवर्णन किस प्रकार किया जा सकता है बच्चों, पहले हम चित्र को ध्यान से देखेंगे कि हमें इसमें क्या-क्या दिखाई दे रहा है यह जनम दिन की पार्टी का दृश्चे है इसमें बहुत सारे बच्चे, खूप सारी सजावट, खाने पीने का समान, केक, मुंबतियां, इत्यादी दिखाई दे रहे हैं अब इस चित्र का वर्णन इस प्रकार किया जा सकता है यह जनम दिन की पार्टी का द्रिश्य है इस पार्टी में बहुत सारे बच्चे मेहमान बन कर आए है बच्चे बहुत खुश नजर आ रहे हैं उन्होंने सुन्दर वस्त्र पहने हुए है कक्ष की सजावट रंगीन गुबारों और ज्छालरों से की गई है तथा दिवार पर हैप्पी बर्डे लिखा हुआ है मेज पर केक रखा हुआ है और केक पर पांच मुम्बतियां जलाई गई है मेज पर बच्चों के खाने और पीने का समान रखा है सभी बच्चे मेज के चारों और खड़े हैं और उन्होंने सिर पर रंग बिरंगी तिकोनी टोपियां पहनी हुई है। बाली का मुम्बतियों को फूक मार कर बुजा रही है। सभी बालक उस्सापूर्वक केक को देख रहे हैं, अनन्द पूर्वक जन्मों सब मनाया जा रहा है। तो बच्चों आपने देखा कि किस प्रकार चित्र का वर्णन किया जा सकता है। आईए अब एक अभ्यास के द्वारा इसे समझ लेते हैं। सरव प्रथम हम चित्र को ध्यान से देखेंगे। ततपश्चा दिये गए शब्दों के माध्यम से क्रमबद वाक्यों का निर्मान करेंगे। दिये गए शब्द हैं चिडिया घर, शान्ती पूर्ण प्राक्रितिक बातावर्ण, सैर का आनन्द लेते बच्चे, पेड पौधे, दुरलब जानवर, पानी में खेल रहे गेंडे, लोहे के पिंजरे में बंद शेर। अब इन शब्दों का प्रियोक करके हम इस चित्र का वर्णन इस प्रकार कर सकते हैं। प्राक्रितिक बातावर्ण में रखा गया है, इसलिए वे सभी शान्त और खुश नजर आ रहे हैं। चिडिया घर में बहुत हर्याली है, यहां अनेक पेड पौधे भी दिखाई दे रहे हैं। बच्चों, चित्र वर्णन एक ऐसी कला है जिससे आप अभ्यास द्वारा बेहतर बना सकते हैं। मुझे आशा है कि अभ्यास द्वारा आप चित्रों का प्रभावशाली धंक से वर्णन कर सकेंगे। धन्यवाद।